आज हम fatehabad के रतिया क्षेत्र में हैं और घग्गर नदी के किनारे हैं और इस घग्गर नदी के किनारे एक प्राचीन शिव मंदिर है जिसकी काफ़ी विशेषता है और इसकी विशेषता ये है और ये वो मंदिर है। इस मंदिर के अंदर अष्टकोना मंदिर इसको कहा जाता है और इसके अंदर जो शिवलिंग है काफ़ी पुराना शिवलिंग है और इस शिवलिंग पर सूरज की पहली किरण जो है वो सुबह यहाँ पर पड़ती है, इस शिवलिंग के ऊपर पड़ती है और इस ये पौराणिक काल में का ये पुराना मंदिर है। बताया जाता है कि जो भी ऋषि मुनि यहाँ पर तप करते थे, तप वहाँ करते थे जहाँ पर प्राचीन नदियाँ हुआ करती थी। प्राचीन नदी यहाँ पर घग्गर नदी है और घग्गर नदी के किनारे ये मंदिर है और इस मंदिर की काफ़ी विशेषता है और विशेषता इसकी और ज़्यादा जानने के लिए हमारे साथ कमेटी के, मंदिर कमेटी के प्रवक्ता और इसमें जो ज़्यादा जो जानकारी है वो हमें देंगे। हमारे साथ हैं जो प्रवक्ता है, मंदिर कमेटी के प्रवक्ता है, आध्यात्मिक प्रवचन ये करते हैं और जो उनके बारे में ज़्यादा जानकारी ये बताएंगे। जी बताइए, क्या इस मंदिर की विशेषता है, क्या क्या कितने कितना वर्ष पुराना ये मंदिर है?
देखिए, ये हज़ारों वर्ष पुराना मंदिर है। यहाँ पर ऋषि मुनि तपस्या किया करते थे और प्राचीन काल में अगर भारतवर्ष में अगर मंदिरों की बात आप करें, चाहे वो जगन्नाथपुरी का मंदिर हो, कोणार्क मंदिर हो या जितने भी मंदिर हैं, वो सारे किसी न किसी नदी के किनारे स्थित हैं। उसी तर्ज पर ये जो प्राचीन हनुमान शिव मंदिर हमारे दाईं तरफ है और बाईं तरफ जहाँ हम खड़े हैं, यहाँ प्राचीन शिव मंदिर है। तो इसमें ये घग्गर नदी के किनारे पर जो स्थित है और इसमें काफ़ी लोगों में श्रद्धा है, लोगों में विश्वास है। और सबसे बड़ी जो खूबसूरत बात यहाँ देखने को मिलती है कि अष्टकोणीय मंदिर है। इसका जो भवन है, इसके आठ कोण हैं, अलग-अलग से एंगल हैं। इस नाते ये भारतवर्ष में गिने चुने मंदिरों में एक गिना जाता है। और जो शिवलिंग है वो पांच मुखी है, पांच प्रकार के उसके कोण हैं। जैसे रुद्राक्ष होता है उसी प्रकार से ये शिवलिंग जो कि एक छोटे रूप में है, लेकिन जो इसकी ऊंचाई है अगर आप देखें तो ऊपर बहुत ऊंचाई पर ये बनाया गया और उसका गुंबद जो है पूरे शहर से दिखाई देता है।
तो क्या कब तक इसमें मेले भी लगते हैं और कहाँ पर ये स्थित है मंदिर?
आपको मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि पहले यहाँ पर एक गौशाला थी जिसको प्राचीन गौशाला बोला जाता है, लेकिन वो शिफ्ट कर दी गई यहाँ से। एक दो गौएँ अब भी यहाँ पर हैं, लेकिन ये प्राचीन गौशाला शिव मंदिर कहा जाता है। और इसकी पौराणिक कथा को अगर हम जांचें तो वहाँ से हमें पता चलता है कि यहाँ पर एक पेड़ है जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये भी हज़ारों वर्ष पुराना है और इसकी लोग परिक्रमा भी करते हैं और यहाँ भी पूजा अर्चना करते हैं और लोगों को मनवांछित फल मिलते हैं। जहाँ तक मेले की आपने बात करी, सावन के महीने में तो सारा महीना मेला चलता है, शिव जी का प्रिय मास है ये। परंतु शिवरात्रि जब भी आती है साल में दो शिवरात्रि आती हैं, तो ऐसे मौके पर जब कांवड़ का वक्त आता है तो सैकड़ों की तादाद में ऋषिकेश से, हरिद्वार से कांवड़िए गंगा जल लेकर यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर छटा देखते ही बनती है। लाइनें इतनी लगती हैं कि बहुत देर देर तक उनका नंबर आता है। पहले डाक कांवड़ को जल चढ़ाने का मौका दिया जाता है और उस समय यहाँ पर मेला भी लगता है, हज़ारों लोग आते हैं, यहाँ पर लंगर भी चलता है, कई दिन तक चलता है। ऐसे समय समय पर और भी आयोजन हम करते रहते हैं।
तो क्या और क्या इसकी ज़्यादा विशेषता है? जैसे जिस प्रकार से यहाँ पर कहते हैं कि ये प्राचीन मंदिर है, लोगों के कष्ट दूर होते हैं, किस प्रकार से?
देखिए, मंदिर कोई भी हो वो कहीं ना कहीं आस्था का केंद्र होता है। अगर आप में विश्वास है तो आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी होती है। और ऐसा ही इस मंदिर के बारे में माना जाता है कि शहर के एक कोने में स्थित है, सामने हमारे बाईपास है और बाईपास के बाद नदी है घग्गर, जिसका मैं जिक्र कर रहा था। और जहाँ तक बात है आस्था की, तो हज़ारों श्रद्धालु ऐसे हैं जिन्होंने बताया कि वो शिवलिंग पर जल चढ़ा कर गए, सावन के महीने में आए, शिवरात्रि पर आए और उनकी मनोकामनाएं पूर्ण हुई। और उस के बाद यहाँ पर जो है भक्तों का तांता लगा रहता है। बाकायदा यहाँ पर जो है हमें हमारी जो संस्था है वो बहुत ही कर्मठ है और उस सारी संस्था के द्वारा एक बड़े भवन का, एक हॉल का निर्माण किया जा रहा है। यूँ कहिए कि पूरे मंदिर का जीर्णोद्धार किया जा रहा है। और
आज आज जो है अंतिम सोमवार है, सावन के महीना चल रहा था और आज अंतिम सोमवार है, तो इस पर भी कुछ विशेष है यहाँ पर?
हाँ, आज अंतिम सोमवार है, लेकिन उसके बावजूद ये जो जल चढ़ाने का, ये जो लोगों का आस्था का प्रतीक है, ये बादों में भी चलता रहता है। लेकिन सोमवार को सुबह के समय जब सूर्योदय होता है, वो बहुत एक अलौकिक घड़ी होती है और उस समय सूर्य की पहली किरण, क्योंकि इस शिवलिंग का जो मुख है वो पूर्व दिशा में है, जहाँ से सूर्योदय होता है। अगर आप गोवा में गए हों कभी, वहाँ मंगेश मंदिर है, वहाँ पर भी ऐसा है कि वहाँ पर जो सूर्य की पहली किरण है वो मंगेश की तस्वीर पर पड़ती है, भगवान मंगेश की। ऐसा ही यहाँ पर है। यहाँ पर भी जो सूर्य की पहली किरण है वो शिवलिंग पर पड़ती है और उस समय यहाँ पर भक्तों का तांता लगा रहता है, घंटियाँ बजती हैं, घड़ियाल बजते हैं, शंख बजते हैं और उसके साथ साथ समय समय पर यहाँ सत्संग का, कीर्तन का आयोजन होता है। सामाजिक संस्थाएं भी बहुत सहयोग करती हैं इस मंदिर में, इसलिए ये फर्श अभी नया लगाया गया है, हॉल बनाया जा रहा है। और यहाँ जो पंडित जी यहाँ पर निवास करते हैं, उनका जो पुराना मकान है उसको एक नया लुक दिया जा रहा है। और हम ये चाहते हैं कि हमारी जो कमेटी है बहुत ही ये इस प्राचीन गौशाला शिव मंदिर की कमेटी, उसके प्रेसिडेंट और सभी मेंबर बहुत आगे लगकर काम कर रहे हैं। मैं साधुवाद देता हूं उनको।
देखिए, इस प्राचीन शिव मंदिर के बारे में इन्होंने विशेष रूप से बताया कि पंचमुखी यहाँ पर शिवलिंग है और इस मंदिर को अष्टकोणीय मंदिर भी कहा जाता है और घग्गर नदी के किनारे है और इसकी बहुत ही प्रतिष्ठा यहाँ पर इस मंदिर की है और सावन में इसमें सुबह सुबह काफ़ी भीड़ रहती है और जल चढ़ाने वाले लोग जो भक्त हैं, शिव भक्त हैं, वो यहाँ पर अपनी आराधना करते हैं और अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए यहाँ पर जलाभिषेक भी करते हैं और हर प्रकार की यहाँ पर बताया जाता है कि जो मनोकामना है वो यहाँ पर पूरी होती है। News18 Haryana के लिए fatehabad से जसपाल सिंह।